की जंग वो नहीं जीत पाएगा इसी वज़े से अमेरिका पश्टिम एशिया से अपना बुरिया विस्तर समेट रहा है यह रपोर्ट देखें इरान के वार गेम का पूरा प्लैन सामने आ गया है युद्ध के सब्तर दिन बाद बता चल गया है कि खुद इरान ने इसरेल और अमेरिका के खलाव अपनी रणनीटी से परदा उठाया है इरान ने बता दिया है कि उसका अकलावार क्या होगा, कहां होगा और कब होगा इरान ये तो पहले ही कह चुका है कि पश्यमेशया में बहुत बड़ा धमाका होने वाला है ऐसा धमाका जो कया मतला देगा, जो सब कुछ मिट्टी में मिला देगा जिसे ना इसरेल जो पाईगा, ना अमेरिका पर अब इरान ने जो कहा है, उसने अमेरिका और इसरेल की सांस हलक मिला दी है इरान की सेना की ब्रांच, IRGC, यानि इसलामिक रिवलुशनली गाड, कोर के प्रमुक ने पूरी दुनिया के सामने सीना ठोक कर साफ साफ कहा है कि घाजा की लड़ाई तो बहुत छोटी है, इरान का मकसर इसरेल को बहुत बड़ी जंग में घसीटने का है इतनी बड़ी और पेचीदा जंग, जिससे इसरेल और उसका दोस्त अमेरिका जितना बाहर निकलने की कोशिश करें उतना ही डलदल की तरफ फंसते चले चाएं इरान के इस वार गेम में तो घाजा बस एक शुरवाती पॉइंट है इरान की साजिशों का जाल गाजा से शुरू होकर इसरेल के पड़ोसी देशों लेबनान, सीरिया, इराक और इसरेल के दक्षन में मीलो दूर बसे यमन तक फैला हुआ है इरान गाजा में तो हमास के पीछे खड़ा ही है वो लेबनान में चरमपंथी संगटन हेजबॉला से भी इसरेल पर हमला करवा रहा है और इसरेल के दूसरे पड़ोसी देश, सीरिया में तो खुद इरान मौचूद है उसने वहाँ से इसरेल को गेर रखा है सीरिया और इसरेल के बीच भी आए दिन हवाई हमलों के खबरे आ रही है और कुछ वक्त पहले इस लड़ाई में ताजा एंट्री होई है यमन के हूथी विद्रोहियों की अमेरिका ने अपने अरक्राफ्ट करियर, लड़ाको विमार और मिसाइल डिफेंस सिस्टम पश्चन एशिया में तानात किये तो इरान ने यमन में अपने समर्थन वाले हूथी विद्रोहियों को इसरेल के पीछे छोड़ दिया हूथी विद्रोहियों फिलिस्तीनियों का साथ देने के नाम पर इसरेल पर मिसाइल पर मिसाइल छोड़े जा रहे हैं हूथी विद्रोहियों ने तो यमन के बगल में मौजूद लाल सागर को भी जंग का अकाड़ा बना दिया है वो वहां से गुजरने वाले हर जहाज पर हमले कर रहे हैं हूथी विद्रोहियों ने कसम खाई है कि जब तक इसरैल घाजा में शांत नहीं होगा तब तक लाल सागर से उसका एक जहाज नहीं निकलेगा खुथी लड़ाके लाल सागर में इतने हमले कर रहे हैं कि खौफ के मारे जहाज कम्पनियों ने वो रूट पकड़ने से ही तौबा कर ली है इस वज़े से एशिया से युरॉप और युरॉप से एशिया जाने वाले पानी के जहाजों को पूरे के पूरे अफ्रीकी महाद्वीब का लंबा चौड़ा चक्कर लगाना पड़ रहा है जिस सफर महंगा हो रहा है और पूरी दुनिया पर उसका असर पड़ने लगा है इसलिए अमेरिका और ब्रिटन जैसे उसके दोस्तों को लाल सागर की बहरेदारी करनी पड़ रही है हूथी वे द्रोहियों से लड़ने के लिए उन्हें अपने जंगी जहाज समंदर में उतारने पड़े हैं और एक दिन पहले तो हूथी वे द्रोहियों ने ड्रोन से ऐस इसे ताबर तोड़ हमले किये कि अमेरिका और ब्रिटन ने लाल सागर में पंदरह ड्रोन मार के रही है। पूछा कि क्या अफगानिस्तान पर कपचा अमेरिका को जीत दिला पाएगा? क्या अमेरिका इराक में टिक पाएगा? क्या अमेरिका सीरिया में जीत पाया? या उसने वहां सिर्फ पैसा पानी की तरह बहाया? क्या अमेरिका करोणों डॉलर खर्च करके लिए अबनान या यमन में कुछ हासिल कर पाया या फिर उसे हार कर मैदान शोड़ना पड़ा इरान के मेजर जनरल ने अमेरिका पर जो सवाल उठाय वो एहम है अफगानिस्तान उसका सबसे ताजा उदारन है अमेरिका ने वहां 20 साल तक अपनी सबसे लंबी जंग लड़ी मगर दो दशकों मे भी वो वहां से तालिबान का सफाया नहीं कर पाया तो क्या इरान अमेरिका के अफगानिस्तान वाली गलती को उसके और इस्रेल के खिलाफ अपना हथियार बनाना चाहता है क्या खाजा को इस्रेल के लिए अफगानिस्तान बना देगा इरान चा इरान इस्राइल का वही हश्र करने वाला है जो एराक, अफगानिस्तान और सीरिया में अमेरिका का हुआ ये सवाल इसलिए क्योंकि जिस दूसरे विश्योत के बाद अमेरिका सुपर पावर पन कर उब रहा उसके बाद वो मुश्किल से ही कोई एहम जंग जीता है अमेरिका के साथ मुश्किल ये है कि वो एक साथ दुनिया के अलग-अलग कोनों में कई मोर्चों पर लड़ रहा है और जैपुर से बड़े कबर आपको बता दे जेजेयाम यानिकी जल जीवन मिशन में ब्रस्टाचार का महा बड़ा कुलासा हुआ है एन जेजेयम की रिपोर्ट में बड़े ब्रस्टाचार का खुलासा हुआ है एन जेजेयम की तीम ने की thी मामले की जांज शिपोर्ट में ब्रस्टाचार और आर्नियमें तताओं से परदा फास्ट हुआ है बेहत घटिया गुडवत्ता सामागरी लगाए जाने का खुलासा हुआ केंजर की थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन्स के निर्देशों की धज्जियां उड़ी है बड़ी खबर आपको बता रहें बीच में जैपुर से बड़ी खबर जैजेम के कारियों में कई चौकारे वाले खुलासे प्लानिंग और डिजाइनिंग की सामने आई है डी पी आर में भी ब्रस्टा चार घटिया क्वाल्टी के लगाए गए प्लास्टिक पाइप बिना लाब टेस्ट के ही ये घटिया पाइप लगाए गए ठेकेदारों को रंगीन बिलो का नियम के खिलाब भुक्तान किया गया है जहां स्रिपोर्टर में भारी आने मताओ का एक बड़ा खुलासा हुआ है एन जैजेम की टीमों ने पेश की है जैजेम की कामकास की रिपोर्ट और इस खबर पर हमारे समधाता राकेश जुड़े हैं राकेश आखिरकार खुलासा होई गया जैजेम की कारियों में कई ऐसे एहम खुलासे हुए है एक महा भ्रस्टाचार का पोल अब सामने आ गया है राकेश अब बिल्कु देखिए जिस तरीके से न्यूच 18 लगातार जल जीवन मिसन में भ्रस्टाचार के मामले उजागर करता रहा है उसके बाद राश्टिय जल जीवन मिसन जो केंदर सरकार की एक बहुत बड़ी एजेंसी है उसने जल जीवन मिसन के कारियों की समिक्षा की है और जो रिपोर्ट आई है वो बेहत चौकाने वाली है चुकि पिछली सरकार ने राजिस्थान में जो जल जीवन मिसन के कारी करवाए गए हैं उन कारियों में बहुत बड़े पैमाने पर भ्रस्टाचार हुआ है यहां तक कि जहां पर जो इस्टील के पाइप लगने थे उन पाइपों की जगे प्लास्टिक के पाइप लगाए गए और चोकाने वाली बात यह है कि इस प्लास्टिक के पाइपों की गुर्वत्ता भी जास नहीं की गई और रनिंग विलो का ही थेकेदारों को भुक्तान कर गए हैं साथ ही जो एक हमेशा डिजाइन और जो अप्रूवल का जो एक कंसप्ट होता है ड्राइंग डिजाइन उसको बिना अप्रूवल के ही निर्मान कायरिस रूप किये गए यानि जो नीव रखी गई जल जीवन मिसन के कारियों की उनमें भी व्रश्टाचार सामने आया कि रश्टाचार में सिर्फ ठेकदारी सामिल नहीं थे बलकि जलदाए विभाग के उच अधिकारी भी सामिल थे क्योंकि जिस तरीके से भुक्तान किया गया है कारियों का वहाँ पर थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन के दिसा निर्देश जो है केंद्रिय जलसक्ती मंतराले ने जारी किये थे और थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन के बाद ही इन विलो का भुक्तान होना था लेकिन यहां राजस्तान में जो निर्माड कारी हुए हैं उनकी जाच के लिए थर्ड पार्टी के लिए मैन पावर ही नहीं था यानी बिना कारियों की गुनवत्ता बिना निर्मान सामगरी की गुनवत्ता की जांच के ही जो अधिकारियों ने ठेकेदारों को दिलो का भुक्तान किया है। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जिन फर्मों को ब्लैकलिस्ट होना चाहिए था। एन जे जेम की टीम ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि एसे ठेकेदारों के जो विभाग के अधिकारी और समझने अधिन्सिया हैं। उन्होंने जो है कही न कहीं बचाया है और उनके साथ उनकी मिली भगत सनलिपता भी सामने आई है। जो पाइप लगाए गए हैं डियाई पाइप और जो एस्टीपी पाइप है उन पाइपों के लिए जो फैक्टरी के दिसा निर्देश थे कि क्या कुछ वहाँ पर होना चीए था कितर की वनवत्ता मैंटेन करनी चीए थी वो भी उन फैक्टरियों में नहीं पाए गई तो जीवन लोगों के अस्तिवेस्त हो जाते सरकों पर पानी जल भराव की समस्या आने लगती है बहुत बहुत शुक्रिया राकेश तमाम जानकारी देने के लिए इस खबर पर तो जेजिया में महाप्रस्चाचार का महाकुलासा हुआ है नैशनल यानि की केंद्र जल जीवल म जरुश ने रição